घटनाओं को रोकने के लिए बिलासपुर जिले के पुलिस अधीक्षक रजनेश सिंह ने एक सराहनीय पहल की, जिसमें अधीक्षक रजनेश सिंह ने हेलमेट बैंक की शुरुआत की। इस पहल में बिलासपुर शहर से चारों ओर स्थित थानों में मोटरसाइकिल चालक अपना परिचय पत्र देकर हेलमेट ले सकेंगे और सफर की वापसी के समय फिर से हेलमेट जमा करा सकेंगे। पुलिस प्रशासन ने हेलमेट बैंक के इस पहल को लोगों की सराहना भी खूब मिल रही है।
Bilaspur Police के द्वारा जो हेलमेट बैंक की शुरुआत की गई है, काफ़ी सराहना जो कार्य है, क्योंकि ये देश में कुछ ही जगह मुझे लगता है कि ऐसी शुरुआत हुई होगी जहाँ पर हेलमेट देकर और वहाँ पर परिचय पत्र लेकर आप हेलमेट ले जाइए और फिर जब आप वापस आइए तो हेलमेट वापस कर दीजिए। इससे क्या है कि अपनी जान माल की सुरक्षा भी कर सकेंगे आप। और जो आज के युवा युवा हैं जो उत्तेजित होकर गाड़ी चलाते हैं या बाहर कहीं दूसरे शहर जाते हैं तो हाईवे में कई प्रकार के, कई तरह के एक्सीडेंट होते हैं, तो इनसे वो बच सकेंगे। और ये इस तरीके के जो कार्य है, इस तरीके का कार्य हर ज़िले में मुझे लगता है होना चाहिए, क्योंकि ये एक अच्छी पहल है और इससे कहीं ना कहीं लोगों में जागरूकता भी आएगी। तो मैं यही कहना चाहूँगा कि हम सभी से अपील भी करना चाहूँगा कि हेलमेट ज़रूर पहनें और Bilaspur Police के द्वारा शुरुआत की गई है तो इसका लाभ उठाएँ और हेलमेट ज़रूर पहनें।
Chhattisgarh के कवर्धा में बीते दिनों एक बहुत बड़ी सड़क दुर्घटना हुई थी, जिसमें एक ही गांव के 19 आदिवासी, बैगा आदिवासी परिवारों के जो है वो खत्म हो गए थे। उस मामले को लेकर हाई कोर्ट ने भी संज्ञान लिया था। आइए हम जानते हैं उस पहल के बारे में, उससे लोगों को किस तरह की जागरूकता मिलेगा और सड़क दुर्घटनाओं पर किस तरह नियंत्रण होगा। सर बताएंगे, Helmet Bank पहल चलाया जा रहा है, कैसे लोगों को जागरूकता मिलेगी और कैसे उससे बेनिफिट मिल पाएगा?
देखिए क्या है, हम लोगों ने हम लोगों ने एक हेलमेट बैंक ये ये चालू किया है, जो विशेष तौर पे ऐसे थाने हैं जो कि जहाँ से, जिस क्षेत्र से होकर लोग नेशनल हाईवे पे आते हैं। और आपको जैसा कि पता है कि अधिकांशतः मौतें जो टू दोपहिया वाहन हैं, टू व्हीलर्स हैं, उनके होती हैं और सिर में चोट लगने के कारण होती हैं। और हम लोगों का प्रयास रहता है ज़्यादातर कि लोग हेलमेट लगाएं और जिससे कि वो सुरक्षित हों, लेकिन दुर्भाग्य है कि बहुत से लोग हेलमेट नहीं पहनते हैं। उसमें एक अवेयरनेस के लिए एक सांकेतिक ये हम लोगों ने एक हेलमेट बैंक चालू किया है, जो कि वहाँ से कोई भी हेलमेट बैंक ले हेलमेट बैंक से हेलमेट लेकर और वो अपनी यात्रा कर सकता है, सुरक्षित यात्रा कर सकता है और वापसी में वो उसको वहाँ पर फिर से जमा कर सकता है। इसके लिए सिर्फ कोई एक परिचय पत्र उसको वहाँ पे रखना होगा और बिल्कुल निःशुल्क होगा। ये सिर्फ और सिर्फ एक अवेयरनेस के लिए है, जिससे कि लोग हेलमेट खरीदें, हेलमेट पहने अपना, और अगर कहीं भूल गए हैं या फिर नहीं पहने हैं तो उनकी जागरूकता के लिए है और यहाँ से हेलमेट प्रोवाइड किया जाएगा। आपने देखा होगा कल ये योजना लागू की गई है, चालू की गई है हमारे चकरभाटा, सरकंडा, कोनी, सकरी थाने में, जिससे कि निकलने वाला रास्ता सब नेशनल हाईवे पे जाता है और ज़्यादातर घटनाएं वहाँ पर हाई स्पीड के कारण, हिट एंड रन के कारण होती हैं। तो आज कई स्कूलों ने, कई सामाजिक संस्थाओं ने भी इसमें आगे बढ़ बढ़कर और लोगों के लिए हेलमेट की सुविधा प्रदान करने का संकल्प लिया है। और इसमें विशेष तौर पे उन बच्चों से, उन अभिभावकों से मैं निवेदन करूंगा कि ये लोग भी आगे आएं और हेलमेट को अपने जीवन का अभिन्न अंग बनाएं, जिससे कि लोग सुरक्षित रूप से अपनी यात्रा कर सकें और सुरक्षित रूप से अपने घर पहुंच सकें। जीवन बहुत कीमती है।
ये थे हमारे साथ बिलासपुर के एसपी Rajnesh सिंह सर, और इन्होंने बताया कि किस, आपने सुना होगा कई तरह के बैंकों के बारे में, लेकिन बिलासपुर में सड़क की दुर्घटनाओं को रोकने के लिए हेलमेट बैंक का पहल शुरू किया गया है, जिसमें सड़क दुर्घटनाओं पर रोक लगाया जा सके। NDTV बिलासपुर से दुर्गा प्रसाद मिर्धा।